Hello everyone, welcome back to study spot. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे the pot of gold by Plautus. Plautus को फादर ऑफ कॉमेडी भी कहा जाता है और इस वीडियो में हम लोग एक्ट वाइज और एक्ट के भी जो सीन्स हैं उन सबको बहुत ही डिटेल में समझने वाले हैं। तो वीडियो ऑलरेडी लॉन्ग होने वाली है, तो हम लोग बिना टाइम को वेस्ट किए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हमारे इंट्रोडक्शन से। तो Aulularia is a Latin play by the early Roman playwright Titus Maccius Plautus. तो ये जो टर्म है Aulularia, ये एक लेटिन टर्म है जिसका मतलब होता है एक लिटिल पॉट। पॉट का मतलब होता है एक घड़ा। तो ये लिखा गया था Roman playwright Titus Maccius Plautus के द्वारा। Plautus का कंप्लीट नेम है ये Titus Maccius Plautus and Titus का मीन्स होता है स्ट्रॉन्ग एंड ऑनरेबल और मैकियस का मतलब होता है, ये जो टर्म है मैकियस, ये एक्चुअली में मेकस से आया है जिसका मतलब होता है एक clownish stock character. Stock character वैसे कैरेक्टर को कहते हैं जिसका एक छवि बना हुआ है ऑडियंसेस में पहले से ही, मीन्स वो एक पर्टिकुलर थिंग के लिए जाना जाता है। फॉर एग्जांपल कपिल शर्मा अगर वो किसी भी स्टेज परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें पता होता है कि वो कॉमेडी से एसोसिएटेड है, तो उनका नाम सुनकर ही हमारे मन में आता है laughter, because he makes us laugh. तो वैसा कैरेक्टर जिसका अगर हम लोग किसी प्ले में रोल देखते हैं कि वो कैरेक्टर है इस प्ले में, तो हमें पता होता है कि वो क्या करने वाले हैं, तो उसी को कहते हैं स्टॉक कैरेक्टर। और Plautus का मतलब होता है फ्लैट फुटेड या फिर फ्लैट ईयर्ड। और ये जो उनका नेम है Titus Maccius Plautus, ये उनका पेन नेम है और उनका रियल नेम अननोन है, वो किसी को नहीं पता कि उनका रियल नेम क्या था, ये तो उनका पेन नेम है। The title literally means the little pot और ये जो टाइटल है Aulularia, इसका लिटरली मीनिंग है the little pot. But some translators, लेकिन कुछ ट्रांसलेटर्स ने provide the pot of gold, उन्होंने जब इंग्लिश में इसे ट्रांसलेट किया तो उसका टाइटल दिया the pot of gold. ये गोल्ड की बात कहाँ से आई? क्योंकि इस प्ले में गोल्ड के बारे में ही चर्चा हुई है। And the plot revolves around a literal pot of gold, और क्योंकि ये जो प्ले है ये रिवॉल्व होती है around a literal pot of gold, एक pot of gold के इर्द गिर्द ही ये कहानी घूमती है। The play's ending does not survive, और इस प्ले की एंडिंग सर्वाइव नहीं है, मीन्स इसकी सिर्फ आधी ही मैन्युस्क्रिप्ट अवेलेबल है और बाद में एक अप्रोप्रिएट कंक्लूजन किसी और राइटर ने लिखा था।
यहाँ पे कोटेशन है, the Aulularia has always been one of the most popular and most studied of Plautus play. तो Aulularia जो है ये सबसे ज़्यादा पढ़ा जाने वाला और मोस्ट पॉपुलर प्ले है Plautus का, both because of its intrinsic interest and quality. इसे जाना जाता है इसके इंट्रिंसिक इंटरेस्ट मीन्स आंतरिक इंटरेस्ट के कारण और इसके क्वालिटी के कारण, and also because of its later influence on the European dramatic tradition. और बाद में जो इसका इन्फ्लुएंस हुआ है यूरोपियन ड्रामेटिक ट्रेडिशन में, उसके कारण से भी ये प्ले बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुई थी। और ये जो कोटेशन है इसे दिया था आर एल हंटर ने। तो जब आप अपने एग्जाम में कोटेशंस यूज करते हैं तो ये आपको आंसर को और भी ज़्यादा इफेक्टिव बनाता है, तो आप कोटेशंस को ज़रूर याद रखें। फिर है हमारा next about the playwright. Titus Maccius Plautus was a Roman playwright of the old Latin period. Plautus जो है वो ओल्ड लैटिन पीरियड के एक रोमन प्ले राइट थे। His comedies are the earliest Latin literary works to have survived in their entirety. और उनके कॉमेडीज ही सबसे ज़्यादा अर्लीस्ट वर्क हैं जो अभी भी कम्प्लीटली सर्वाइव्ड हैं, लेकिन उनके भी सारे वर्क्स कम्प्लीटली सर्वाइव नहीं हैं। उनके कुछ वर्क्स ऐसे भी हैं जो, अ, उनके सीन्स मिसिंग है, किसी के स्टार्टिंग्स में तो किसी के एंडिंग में, बट मिसिंग्स हैं। But his most of the plays are available completely. Not much is known about Titus Maccius Plautus early life. और उनके अर्ली लाइफ के बारे में बहुत कुछ जानकारी हमें नहीं मिलती है। It is believed that he was born in Sarcina, और ऐसा माना जाता है कि उनका जन्म सार्सिनिया में हुआ था, जो कि एक स्मॉल टाउन है। कहाँ पे? तो एमिलिया रोमैग्ना में, जो कि है नॉर्दर्न इटली में, और इनका जन्म हुआ था 254 बीसी में। According to Maurice Morpurgo, Plautus worked as a stage carpenter और scene shifter in his early years. और मॉरिस मॉपर, मॉर्पल्स कहते हैं कि उन्होंने अपने स्टार्टिंग ईयर्स में, अर्ली ईयर्स में एक स्टेज कारपेंटर एंड एक सीन शिफ्टर के रूप में काम किया था। परहैप्स, शायद that's the reason his love of the theatre originated. और शायद यही रीजन है कि उन्हें, अ, थिएटर की ओर उनका लव बढ़ा, वो थिएटर को पसंद करने लगे। His plays were released between 205 and 154 BC. और उनका जो भी उन्होंने प्लेस लिखे वो रिलीज हुए थे 205 से लेकर के 184 बीसी के बीच में। हिज वर्क्स इंक्लूड, और उनके वर्क्स में शामिल है, मैं यहाँ पे उनके वर्क्स से कुछ नहीं मेंशन की हुई हूँ, जिसमें से पहला है एम्फीट्रुओ, देन है एसिनेरिया, फिर है Aulularia, देन है बैचिडेस, और इसका भी स्टार्टिंग का कुछ सीन्स मिसिंग है। देन है कैप्टिवी, जिसे द कैप्टिव्स के रूप में ट्रांसलेट किया गया बाद में, और है कैसिनिया। और इन प्लेस के अलावा भी और भी कई सारे प्लेस उन्होंने लिख रखे हैं।
अब हम लोग इसके प्लॉट एनालिसिस को देखेंगे, जिसमें सबसे पहला है हमारा एक्ट वन। एक्ट वन का भी scene one. The play opens with a prologue delivered by a household deity. तो ये जो प्ले ओपन होता है एक प्रोलोग से, प्रोलोग क्या होता है? एक सेपरेट इंट्रोडक्शन होता है किसी भी लिटरेरी वर्क का। यहाँ पे जो प्रोलोग है ये डिलीवर किसके द्वारा किया गया है? तो एक हाउस होल्ड डीटी के द्वारा, एक हाउस के देवता के द्वारा, जिसका नाम है लार फैमिलियारिस। और ऐसा माना जाता है कि एंशिएंट रोम में क्या होता था कि सभी घरों में एक हाउस होल्ड डीटी होती थी जो उस घर को प्रोटेक्ट करती थी, और बदले में वो एक्सपेक्ट करते थे कि उनकी पूजा की जाए, उन्हें अगरबत्ती किया जाए एंड उसे वाइन चढ़ाया जाए। Who provides background information, और उन्होंने यहाँ पे एक बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन प्रोवाइड किया है। The deity explains that Euclio's grandfather buried a pot of gold in the house. तो ये जो डीटी है वो अपने प्रोलोग में बताती है, यहाँ पे एक्सप्लेन करती है कि जो यूक्लियो है, यूक्लियो के ग्रैंडफादर ने बरी किया था अ pot of gold, एक सोने से भरा घड़ा उन्होंने बरी किया था अपने हाउस में, which has remained hidden for years, जो छुपा रहा कई सालों तक। Euclio the current owner of the house, और यूक्लियो जो कि अभी ऑनर है उस हाउस का, is a miserly old man, वो एक गरीब बूढ़ा आदमी है, who recently discovered the gold, जो अभी अभी उस गोल्ड को डिस्कवर किया है। तो एक्चुअली में यूक्लियो ने खुद से डिस्कवर नहीं किया था। यहाँ पे जो डीटी का नाम आया अभी लार फैमिलियारिस, इसने उसे बताया था कि यहाँ पे देखो गोल्ड है, जाओ डिस्कवर करो। तो ऐसा क्या था इसमें कि यूक्लियो को ही इसने बताया कि वहाँ पे गोल्ड है। यूक्लियो के फादर भी तो थे, उसे क्यों नहीं बताया कि वहाँ पे जाओ गोल्ड है, उसे डिस्कवर करो, यूज करो? क्योंकि क्या था कि अभी बताई मैं कि लार फैमिलियारिस एक्सपेक्ट करता था बदले में कि उसकी पूजा की जाए, लेकिन यूक्लियो के फादर ने उसकी कभी पूजा नहीं की और ना ही उसके ग्रैंडफादर ने उसकी पूजा की थी, और यूक्लियो भी नहीं करता था उसकी पूजा। बट यूक्लियो की एक डॉटर है फैडिया नाम की, तो वो उसकी पूजा अर्चना करती थी, इसे वाइन सर्व करती थी एंड अगरबत्ती दिखाती थी उसे। तो इसलिए वो उसकी बेटी को हेल्प करने के लिए वो उसका हेल्प करता है यूक्लियो का। तो इस तरह से अब यूक्लियो को एक घड़ा मिल जाता है सोने से भरा हुआ। He is consumed by paranoia and greed, believing everyone is out to steal his treasure. और अब क्या होता है, अब उसे पैरानोइया हो जाता है। यूक्लियो जो है उसने गोल्ड डिस्कवर कर लिया और अब वो पैरानोइया से पीड़ित है। पैरानोइया क्या होता है? तो it is a mental disorder in which a person has an extreme fear and Distrust of others. तो इसमें पर्सन को दूसरों पर भरोसा नहीं होता है, वो बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ रहता है किसी भी चीज़ को लेकर के। तो यहाँ पर ये जो कैरेक्टर है यूक्लियो, ये डरा हुआ है अपने उस ट्रेजर को लेकर के, उस pot of gold को लेकर के कि कहीं कोई उसे चुरा के ना ले जाए। उसे हमेशा उस pot of gold को खो देने का डर होता है और ये बहुत ही ज़्यादा लालची भी होता है। तो इसको लगता है कि सब कोई जो उसके पास आसपास है वो सिर्फ उसके pot of gold को चुराने के लिए ही आया है। वो कहते हैं ना, चोर की दाढ़ी में तिनका, उसे हर टाइम डर रहता है। फिर आता है सीन 2, Euclio is introduced. Scene 2 में यूक्लियो इंट्रोड्यूस्ड होता है, already displaying his extreme paranoia. वो एक पैरानोइया से ग्रसित है अब। He constantly checks to ensure the gold is hidden safely and becomes suspicious of everyone around him, including his servants. तो अब वो क्या करता है, वो लगातार चेक करते रहता है कि उसका जो गोल्ड उसने छिपा के रखा है वो सेफ भी है या नहीं, और वो उन सब पर सस्पिशियस करता है, वो उन सब पर वो शक करता है जो भी उसके आसपास होते हैं। और उतना ही नहीं, वो अपने सर्वेंट्स पर भी शक करता है कि कहीं वो लोग भी उसके pot of gold को चुरा ना ले जाए। His primary concern is to prevent everyone from discovering his newfound wealth. और अब यूक्लियो का प्राइमरी कंसर्न ही है कि वो उस pot of gold की रक्षा करे जो उसे अभी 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 प्राप्त हुई है। He chases away any potential thieves, including his own household members and neighbors, accusing them of plotting to steal his gold. तो वो सबको भगा देता है। He chases away सभी को जिसमें उसे पोटेंशियल दिखाई देती है, संभावना दिखाई देती है कि वो चोर हो सकता है उसके pot of gold के लिए, कहीं वो, अ, चुरा के ना ले जाए, अ, तो उन सभी लोगों को भगा देता है जिस पर वो शक करता है कि वो उसके pot of gold को चुरा लेगा। और इसमें शामिल कौन-कौन है, तो उसके, अ, हाउस होल्ड के मेंबर्स भी, उन पर भी वो शक करता है, उनके नेबर्स पर भी शक करता है और उन्हें वो अक्यूज करता है, उन पर इल्ज़ाम लगाता है कि तुम लोग, अ, प्लॉट कर रहे हो मेरे गोल्ड को चुराने के लिए। एक्चुअली में ये सब उनके मन, उसके मन में चल रहा होता है, बाहर किसी को पता नहीं है कि, अ, यूक्लियो एक फाउंड किया है pot of gold. फिर आता है सीन 3, मैगाडोरस। ये एक न्यू कैरेक्टर है मैगाडोरस। ये एक वेल्दी और एजिंग बैचलर है, इसने अभी शादी नहीं की, ये अभी कुंवारा ही है और वेल्दी है, काफी एजेड भी है। Enters and expresses his desire to marry Euclio's daughter Phaedria. तो ये एंटर होता है और, अ, एक्सप्रेस करता है अपने डिजायर को कि वो शादी करना चाहता है यूक्लियो की डॉटर फेड्रिया से। ये फेड्रिया जो है ये, अ, बहुत ही कम उम्र की है, मेगाडोरस की तुलना में। डिस्पाइट बीइंग ओल्डर, और ओल्डर होने के बाद भी मेगाडोरस जो कि बहुत ही ओल्डर है फेड्रिया से, उसके बाद भी he is attracted to the idea of marrying without a dowry. वो अट्रैक्टेड है उस आइडिया से कि वो शादी कर लेगा बिना किसी डाउरी के, believing that a poor wife will be less likely to demand lavish expenses. और उसका ये बिलीव है कि एक पुअर वाइफ अगर वो लाएगा तो वो कुछ ज़्यादा लग्जरियस चीज़ों की एक्सपेंसेस की डिमांड नहीं करेगी। और इसका एक और भी रीज़न है, अ, फेड्रिया से शादी करने का कि ये तो काफ़ी बूढ़ा हो चुका है मेगाडोरस, तो ये अपनी ही उम्र की एक, अ, लड़की से शादी करता है तो ये दोनों, अ, बहुत ही जल्दी और भी ज़्यादा बूढ़े हो जाएंगे और, अ, शायद ये उत-, अपने चिल्ड्रन की केयर नहीं कर पाएंगे। तो ये चाहता है कि ये अपने से कम उम्र की लड़की से शादी करे ताकि जब मेगाडोरस मर भी जाए आगे चल करके तो वो कम उम्र की लड़की जो रहेगी वो अच्छे से ध्यान रख लेगी अपने बच्चों का, इसलिए। फिर आता है हमारा एक्ट 2 का scene 1। Megadorus approaches Euclio with a proposal to marry Phaedria. अब ये यूक्लियो के पास एक प्रपोजल लेके जाता है फेड्रिया से मैरी करने के लिए। Euclio is shocked but not displeased by the offer. तो यूक्लियो पहले तो शॉक्ड हो जाता है लेकिन वो नाखुश नहीं होता उस ऑफर से। कहीं ना कहीं वो भी चाहता है कि हाँ ठीक ही रहेगा क्योंकि वो तो वेल्दी है, मेगाडोरस वेल्दी है इन लोगों की तुलना में। However, his immediate concern is whether Megadorus knows about the pot of the gold. लेकिन अपनी बेटी का, का शादी करा देगा ये मेगाडोरस जो कि बहुत ही ज्यादा उम्र में बड़ा है इससे, इसका इसे चिंता नहीं है, बल्कि उसे तो उस चीज की चिंता पड़ी है कि कहीं मेगाडोरस को ये तो नहीं पता चल गया कि, अ, यूक्लियो को अभी-अभी pot of gold मिला है, क्योंकि मेगाडोरस बहुत ही वेल्दी है और ये पहले कभी उतने अच्छे से बात नहीं करता था यूक्लियो से, लेकिन अभी जब इसे pot of gold मिला है तो मेगाडोरस खुद उसे हाई हेलो कर रहा है और इवन वो प्रपोजल लेके आया है। तो यूक्लियो क्या सोचता है कि पक्का मैडा-, मेगाडोरस को पता है कि यूक्लियो के पास एक सोने से भरा हुआ घड़ा है और उसी का लालच में ये आया है। लेकिन बाद में यूक्लियो उसे बहुत सारे अजीब अजीब क्वेश्चंस करने लगता है और बाद में जब उसे, अ, संतुष्टि मिल जाती है कि नहीं ये इसे पता नहीं है कुछ भी और ये लालच में नहीं आया है, तो फिर वो अग्री कर देता है कि ठीक है तुम मेरी बेटी से शादी कर लो। He eventually agrees to the proposal, वो, अ, एक्सेप्ट कर देता है, mainly because Megadorus does not ask for dowry. और ये सबसे बड़ा रीजन होता है कि मेगाडोरस डाउरी नहीं लेना चाहता है और इसके अलावा शादी का जितना भी खर्चा होने वाला है वो मेगाडोरस ही देगा।
This scene highlights the cultural norms of the time regarding marriage and dowries. और ये सीन हाईलाइट करता है उस टाइम का जो नॉर्म्स है मैरिज का और डावरीज का, उस चीज़ को कि किस तरह से एक कम उम्र की लड़की का शादी एक एजेड मैन से करा दिया जाता था सिर्फ इसलिए कि डॉवरी ना देना पड़े, एंड लड़का क्योंकि वेल्दी है तो करा दिए शादी। Euclio's paranoia continues to escalate as he constantly fears losing his pot of gold. तो इक्लियो का जो पैरानोइया है, जो फियर है, एक्सट्रीम फियर, वो और भी ज़्यादा बढ़ने लगता है। क्यों? क्योंकि उसे हमेशा उसके मन में चलता है कि उसका जो pot of gold है वो उसे वो खो देगा। He hides the gold in a new place each time he suspects someone knows its location. और वो क्या करता है, दिन में कई बार अपने pot of gold को वो चेक करता है जाके कि कहीं कोई उसे चुरा ना ले जाए, और इस दौरान वो अपने सारे सर्वेंट्स को बाहर कर देता है ताकि कोई देखे ना कि वो क्या कर रहा है। और जितनी दफ़ा वो अपने pot of gold को देखने जाता है, हर बार उसे कहीं ना कहीं न्यू प्लेस में छुपा देता है। At one point he is so consumed by fear that he begins digging up his own garden to find a new hiding spot, uh, suspecting that even the walls have ears. और एक बार तो क्या होता है कि वो बहुत ही ज़्यादा जब फेयर में आ जाता है कि वो खो देगा अपने pot of gold को, तो वो क्या करता है, खुद की ही गार्डन को खोदने लगता है कि वहाँ पे वो अपने गोल्ड को छुपा देगा। और उसे लगता है कि दीवारों के भी कान होते हैं तो शायद किसी को पता ना चल जाए घर में रहने से। फिर आता है scene 3, Megadorus prepares for the wedding with a feast. अब मेगाडोरस प्रिपेयर करता है वेडिंग के लिए और एक और वो एक बहुत ही बड़े फीस्ट का आयोजन करता है। He instructs his servants to prepare a lavish banquet at Euclio's house. और यूक्लियोस के हाउस में भी एक बहुत ही बड़े भोजन का आयोजन किया जाता है, सभी लोग रहेंगे वहाँ पे। तो वो कुछ सर्वेंट्स को भेजता है खाना बनाने के लिए। मीनवाइल इसी दौरान यूक्लियो रिटर्न्स, यूक्लियो जो कि अभी गार्डन में गड्ढे खोद रहा था pot of gold को छुपाने के लिए, वो रिटर्न आता है बिकमिंग इंक्रीजिंगली पैरानॉइड, और ये अभी भी बहुत ही ज़्यादा पैरानॉइड है। As he sees the preparations and believes that they are a ploy to distract him and steal his gold. तो अब वो और भी ज़्यादा पैरानॉइड हो जाता है क्योंकि वो देखता है उन प्रिपरेशंस को जिसमें बहुत सारे लोग होते हैं और उसे बिलीव होता है कि ये सारे लोग आए हैं एक प्लॉय करके, एक चाल रचकर कि वो सबसे पहले यूक्लियो को डिस्ट्रैक्ट करेंगे और फिर उसके pot of gold को चुरा ले जाएँगे। और अब इसके बाद आता है हमारा एक्ट 3 का scene 1। Liconoides, a young man who has impregnated, uh, Phaedria, uh, appears on stage. तो एक और कैरेक्टर आता है लिकोनोइड्स, जो कि एक यंग मैन है जिसने फेड्रिया को प्रेग्नेंट कर दिया है। फेड्रिया कौन? यूक्लियो की बेटी।
और लिकोनॉइड्स कौन है? तो ये मेगाडोरस का भांजा है लिको, लिकोनॉइड्स। मीन्स लिकोनॉइड्स की जो मदर है वो मेगाडोरस की बहन है। He decides to seek permission from Euclio to marry Phaedria और ये डिसाइड करता है कि वो परमिशन लेगा यूक्लियो से कि वो फेड्रिया से शादी कर सके। Unaware that Megadorus has already made a proposal. तो ये अनअवेयर है उस चीज से कि मेगाडोरस जो कि उसके अंकल हैं वो पहले से ही प्रपोज कर चुके हैं। Liconoides confides his mother Eunomia, who urges him to be honest and take responsibility for his actions. Liconoides अब अपनी मदर को मनाता है जिसका नाम है यूनोमिया। वो और यूनोमिया उसकी मदर उसे रिक्वेस्ट करती है कि ऑनेस्ट रहो और तुमने जो किया है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी लो। फिर आता है scene two. Euclio growing ever more suspicious, ये अब और भी ज्यादा सस्पिशियस होने लगता है। Decides to hide the pot of gold in a nearby temple. और अब ये डिसाइड करता है कि वो अपने pot of gold को एक नियर बाय टेम्पल में छुपा देगा जिसका नाम रखा गया है shrine of Fides. However, Strobilus, Megadorus clever servant, Strobilus Megadorus का एक चालाक नौकर है, has been watching Euclio's every move. Strobilus Euclio को छुप छुप कर उसे फॉलो कर रहा होता है, वो क्या कर रहा है और हर पल उसकी जानकारी वो रखता था और ये बताता था लिकोनॉइड्स को, क्योंकि लिकोनॉइड्स ने ही स्ट्रॉबिलस को कहा था कि तुम जाओ यूक्लियो के पीछे और वो क्या कर रहा है, कब किस मूड में है, सब मुझे इन्फॉर्मेशन देना। क्योंकि लिकोनॉइड्स चाहता था कि जब यूक्लियो अच्छे मूड में होगा तब वो जाकर उससे बात करेगा और अपने करतूते के बारे में बताएगा और अपना जो गिल्ट है वो भी फील करे, वो सब एक्सप्रेस करके फेड्रिया से शादी करने के लिए प्रपोज करेगा। तो नजर तो वो इसी के लिए रख रहा था, लेकिन यहाँ पे कुछ और हो जाता है। He follows Euclio to the temple and manages to steal the pot of gold. वो यूक्लियो को फॉलो करता है टेम्पल तक भी, और अब क्या करता है, वो टेम्पल में उसे छुपाते हुए देख लेता है pot of gold को, और अब वो उस pot of gold को चुरा कर भाग जाता है। सोना देखकर उसका ईमान बिगड़ जाता है। Euclio upon discovering the theft, Euclio को पता चल जाता है कि उसके pot of gold की चोरी हो गई है। Falls into a state of panic and despair. अब ये और भी ज़्यादा पैनिक एंड डेस्पेयर हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा सैड एंड दुखी हो जाता है। Believing that he has lost everything, और उसे लगता है कि उसने सब कुछ खो दिया है और उसी का वो दुख मना रहा होता है और जोर जोर से रो रहा होता है और भी बहुत कुछ बड़बड़ा रहा होता है अपने दुख को एक्सप्रेस करते हुए। तभी वहाँ पे आता है लिकोनॉइड्स और इन दोनों के बीच फिर एक कंफ्यूजिंग एंड बहुत ही ज़्यादा फनी एक कन्वर्सेशन होती है। His paranoia is now justified but he is clueless as to the thief, uh, thief's identity. उसका पैरानोइया जस्टिफाइड हो चुका है और वो क्लूलेस है कि किसने चोरी की होगी।
फिर आता है हमारा सीन थ्री, लिकोनॉइड्स एनकाउंटर्स यूक्लियो। अभी हमने बताया ना कि इन दोनों के बीच एक फनी एंड, अ, काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग इंटरेक्शन होती है। तो अभी लिकोनॉइड्स आता है, एनकाउंटर करता है, यूक्लियो से मिलता है, who is in state of frenzy over his missing gold, जो भी बहुत ही ज़्यादा फ्रेंजी है, मीन्स यूक्लियो फ्रेंजी है अपने गोल्ड को खोकर। तभी लिकोनॉइड्स आता है। Liconoides mistakenly believes that Euclio is angry about his affair with Phaedria and tries to confess. Liconoides जब यूक्लियो को इस हालत में देखता है तो उसे लगता है वो अपसेट है, एंग्री है, क्योंकि लिकोनॉइड्स का अफेयर है फेड्रिया के साथ में और सब कुछ उसे पता चल गया है। तो लिकोनॉइड्स ट्राई करता है कन्फेस करने का, but Euclio is too preoccupied with the theft to listen properly. But Euclio जो है वो तो पहले से ही, अ, अपने pot of gold को लेकर चिंता में है, तो वो अपने इस गम में इतना ज़्यादा खो गया है, इतना ज़्यादा वो डूब गया है रोने में, इस स्टेट ऑफ माइंड में नहीं है कि वो किसी और की बात को सुने। After some confusion and misunderstanding, Liconoides finally understands that Euclio's distress is about something else entirely. तो यहाँ पे कुछ कंफ्यूजिंग एंड मिसअंडरस्टैंडिंग से भरी, अ, कन्वर्सेशन होती है दोनों के बीच में, और फिर लिकोनॉइड्स को समझ आता है कि, अ, यूक्लियो जो है वो, अ, किसी और चीज़ को लेकर के डिस्ट्रेस है, मीन्स pot of gold की चोरी को लेकर के डिस्ट्रेस है, ये बात पता चल जाती है। पहले तो यूक्लियो को लगता है कि लिकोनॉइड्स ने इसके pot of gold को चुराया है, क्योंकि जब वो रो रहा था, यूक्लियो जब रो रहा था तो उस टाइम लिकोनॉइड्स आता है और वो कन्फेस करता है कि आप जो इस हालत में हैं, अभी आप जो रो रहे हैं, इसके जिम्मेदार मैं हूँ। अब लिकोनॉइड्स को जब पता चल गया है कि यूक्लियो अपसेट है क्योंकि उसका pot of gold मिसिंग है, तो वो, अ, ट्राई करता है, खोज करता है pot of gold की और उसे वो रिटर्न करना चाहता है। फिर आता है हमारा एक्ट फोर का scene one. Liconoides decides to help Euclio find the lost pot of gold to prove his sincerity and honor, hoping it will make Euclio more amenable to allowing him to marry Phaedria. तो अब लिकोनॉइड्स को जब पता चलता है कि, अ, यूक्लियो अपसेट है अपने, अ, pot of gold के मिसिंग को लेकर के, उसकी चोरी को लेकर के, तो वो चाहता है कि वो उस pot of gold को खोज कर उसे वापस कर दे ताकि यूक्लियो को लगे, उसके सामने वो प्रूव कर सके अपनी सिंसियरिटी को कि कितना, अ, आज्ञाकारी है वो और कितना ऑनरेबल है, और उसे लगता है कि ऐसा करने से यूक्लियो मान जाएगा और फेड्रिया से शादी करा देगा लिकोनॉइड्स की। स्ट्रॉबिलस, ये वही सर्वेंट है लिकोनॉइड्स एंड मेगाडोरस का servant, meanwhile tries to hide the stolen gold but is caught by Liconoides. तो ये जो स्ट्रॉबेलिस है ये उस pot of gold को छुपाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन लिकोनॉइड्स पकड़ लेता है। एक्चुअली में ये जो स्ट्रॉबेलिस है ये उस pot of gold को लेकर के लिकोनॉइड्स के पास ही आता है। और क्यों लेकर के आता है? क्योंकि स्ट्रॉबेलिस जो है वो सर्वेंट था लिकोनॉइड्स का और अब वो फ्रीडम चाहता था लिकोनॉइड से।
स्ट्रोबिलस चाहता है कि वो कुछ गोल्ड लिकोनोइड्स को देकर अपने फ्रीडम को खरीद लेगा और बाकी बचे गोल्ड को लेकर के एक अच्छी लग्जरियस लाइफ को जिएगा। तो जब स्ट्रॉबेलिस लिकोनोइड्स के पास आता है तो उसे समझ में आ जाता है लिकोनोइड्स को कि इसी ने चुराया है उस pot of gold को, तभी इसके पास इतना सोना है। और फिर वो उसे कहता है कि वापस कर दो, लेकिन स्ट्रॉबेलिस वापस करने से मना कर देता है, कहता है कि भले तुम मेरी जान ले लो बट मैं वापस नहीं करने वाला। और यहाँ पर ये जो सीन है इतना तक का ही सीन ओरिजिनल मैन्युस्क्रिप्ट में सर्वाइव हुआ है जो plautus ने लिखा था, लेकिन इसके बाद के जो आने वाले सीन्स हैं उसे किसी दूसरे राइटर ने एक अप्रोप्रिएट कंक्लूजिंग एंडिंग दिया है। तो अब लिकोनॉइड्स स्ट्रॉबिलिस को मनाने की कोशिश करता है, वो मना भी लेता है कि वो रिटर्न कर दे उस pot of gold को यूक्लियो को। When confronted, Strobilus admits to the theft but offers to return the return the gold to Lyconoids, hoping for freedom. Uh, मैं बताई आपको ये फ्रीडम के लिए लाया था उस pot of gold को। फिर आता है हमारा scene 2। Lyconoids take the pot of gold from Strobilus and decides to return it to Euclio himself. वो ले लेता है pot of gold को स्ट्रॉबिलस से और, और वो डिसाइड करता है कि वो रिटर्न कर देगा यूक्लियो को ये pot of gold. When he brings the gold back to Euclio, और जब यूक्लियो के पास लिकोनॉइड्स उस गोल्ड को वापस लेकर जाता है, यहाँ पे शायद कुछ मिसिंग है, यहाँ पे कोमा के बाद होगा यूक्लियो कंसिडर्स दैट, उसके बाद है Lyconoids as trustworthy and over time softens to the idea of him marrying Phaedria. तो लिकोनॉइड को वो एक ट्रस्टवर्दी समझने लगता है और फिर वो, अ, राजी हो जाता है कि फेड्रिया की शादी करा देनी चाहिए लिकोनॉइड से, क्योंकि अब वो एक अच्छा आदमी है, वो हेल्प भी करता है। फिर आता है हमारा एक्ट 5। एक्ट 5 का scene 1। Euclio, now less paranoid, reflects on the events and realizes the folly of his obsession with wealth. तो यूक्लियो को जब उसका pot of gold मिल जाता है तो उसका जो डर था हर टाइम कि वो अपने pot of gold को खो देगा, वो कम हो जाता है। अब वो लेस पैरानॉइड है और वो रियलाइज करता है फॉली को कि वो कितना ज़्यादा ऑब्सेस्ड था वेल्थ को लेकर के। Recognising the futility of his greed, और वो अपने ग्रीड के फ्यूटिलिटी को रिकॉग्नाइज कर लेता है। कितना लालची था पहले यूक्लियो, इस चीज़ को वो एक्सेप्ट करता है और उसे और उसका लालचीपन कितना ज़्यादा पॉइंटलेस एंड यूजलेस था ये भी, अ, अब वो समझ जाता है। He has a change of heart, और उसका अब हृदय परिवर्तन हो जाता है। In a surprising twist, Euclio decides to give the pot of gold to Lyconides as a dowry for Phaedria.
तो अब एक सरप्राइजिंग ट्विस्ट क्या होता है कि यूक्लियो जो है वो डिसाइड कर लेता है कि वो जो pot of gold थी जिसके लिए वो इतना ज़्यादा वरीड था पहले से कि वो पैरानॉइड हो गया था, अब वो डिसाइड करता है कि वो वो pot of gold लिकोनोइड्स को देगा as a dowry for Phaedria, signifying his acceptance of the marriage. और ये चीज़ सिग्निफाई करती है कि उसने एक्सेप्ट कर लिया है उस मैरिज को and his new found understanding of what truly matters. और अब उसे समझ आ गया है कि सच में क्या मैटर करता है। सच में वेल्थ एंड स्टेटस मैटर नहीं करती, बट जो माइंड का जो पीस होता है वो मैटर करता है। जब से यूक्लियो के पास वो pot of gold था तब वो कितना ज़्यादा परेशान रहता था कि कहीं कोई आए और उसके pot of gold को चुरा के ना ले जाए, लेकिन जब वो दे देता है उस pot of gold को तो फिर उसे रियलाइज होता है कि आ, सच में माइंड की शांति क्या होती है और वो हैप्पी फील करता है। फिर आता है हमारा scene two. The play ends with the celebration of the upcoming marriage of Liconoides and Phaedria. तो इस प्ले की एंडिंग होती है सेलिब्रेशन से, मैरिज सेलिब्रेशन से, जो कि है लिकोनोइड्स एंड फेड्रिया की। The play concludes on a comedic note. एक कॉमेडिक नोट के साथ ये प्ले कंक्लूड होती है with Euclio making a full turn from a paranoid miser to a more reasonable and content man. अब यूक्लियो का हृदय परिवर्तन हो जाता है, वो एक माइजर पैरानॉइड से लेकर के एक रीजनेबल एंड एक ऐसा मैन बन जाता है जो अपने लाइफ से संतुष्ट है, उसे अब वेल्थ नहीं चाहिए। यहाँ पे हमारे एक्ट्स एंड सीन्स खत्म हुए। अब आते हैं हमारे थीम्स। थीम्स पर मैं एक सेपरेट वीडियो अपलोड करूंगी कल। फिलहाल हम लोग सिर्फ इसके पॉइंट को देख लेते हैं, जिसमें सबसे पहला पॉइंट है ग्रीड एंड अवेरिस, देन है paranoia and distrust, deception and trickery, social status and marriage, wealth and its impact on human behaviour, transformation and redemption. फिर आता है हमारा conclusion. The pot of gold revolves around Euclio. ये pot of gold story revolve करती है यूक्लियो के इर्द गिर्द, जो कि एक ओल्ड माइजर है, who finds a hidden pot of gold and becomes obsessed with protecting it. जो एक हिडन pot of gold पाता है और बहुत ही ज़्यादा ऑब्सेस्ड हो जाता है उस pot of gold को प्रोटेक्ट करने को लेकर के। His greed and paranoia lead to a series of humorous misunderstandings and conflicts. और उसका ग्रीड और उसका पैरानोया एक सीरीज को लीड करता है, series of humorous misunderstandings and conflicts. In the end, और एंड में Euclio learns the value of generosity and relationships over material wealth. और एंड में उसे समझ आती है कि जेनरोसिटी और रिलेशनशिप का क्या महत्व होता है, ये ये दोनों ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं मटेरियल वेल्थ से।
इस पूरे प्ले में वो सिर्फ उस pot of gold के पीछे भागता रहा, लेकिन एंडिंग में उसे समझ आया कि वेल्थ से कुछ नहीं होता, उसके पीपल से रिलेशनशिप अच्छे होने चाहिए और उसमें एक उदारता होनी चाहिए। Deciding to use the gold for his daughter's dowry, और अब वो डिसाइड करता है कि वो उस गोल्ड को अपने डॉटर की डॉरी के लिए यूज करेगा। The play highlights the foolishness of excessive greed and the importance of human connection and trust. और ये प्ले हाईलाइट करती है फुलिशनेस को, फुलिशनेस ऑफ एक्सेसिव ग्रीड का, ज़्यादा लालच का क्या फुलिशनेस है उसका, और जो इम्पोर्टेंस है ह्यूमन का, ह्यूमन कनेक्शन का और ट्रस्ट का, ये सारी चीज़ें ये प्ले हाईलाइट करती है। और एक बात मैं आपको बताना चाहती हूँ कि वो जो लड़की थी फेड्रिया, स्टार्टिंग में मैं आपको बताई थी कि वो पूजा करती थी उस हाउस होल्ड डीटी लार की, और लार ने ही यूक्लियो की मदद की थी कि वो डिस्कवर कर सके उस घर में छुपे हुए pot of gold की। लेकिन वो pot of gold अल्टीमेटली मिला किसको? तो फेड्रिया को, जो पूजा करती थी उस गोल्ड की। और यहाँ पे हमारा आज का वीडियो खत्म हुआ। इसके नोट्स आपको Telegram चैनल पे जरूर मिल जाएंगे एंड और कल इसके थीम्स पर वीडियो अपलोड कर दूंगी मैं। And till then keep watching and keep learning. Thank you for watching the video.